अलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आज सिकाने जा रही हूँ एक और न्यू डिजाइन का डोर मेट मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें ज्यादा ज्यादा वीडियो सेर करें बैल आइकन को जरूर दवाएं ताकि मेरी वीडियो की कि उच्जा में आप काओ रही है उसी नहीं इस तरह से अ मिलल ने इस तरह से अ फिंदे डालें अ एक है तो यह का इसथाती इस तरीकिका कि फिंदे डाल लेती हूं फिर मैं आपको बताती हूं कि कितने फिंदे डालने हैं तो आप 24 फिंदे में इसको बना सकती हैं 32 फिंदे में बना सकती हैं 40 फिंदों से बना सकती हैं इसी तरह से आप इसको छोटा बड़ा कर सकती हैं मैं 24 फिंदे से बताऊंगी आपको तो 24 फिंदे इसमें डाल लेती हूँ फिर आपको बताती हूँ ये देखो मैंने 24 फिंदे डाल लिये हैं अब 24 फिंदे डालने के बाद आप देखें किस तरह से बुनाई करने हैं इस वाले फिंदे को उतार लेना है अब देखें इधर से हम ये वाले कलर लेंगे और इस तरह से हम सीधा बुनेंगे उल्टी तरफ से आपको सीधा बुन लेना है एक फिंदे को हम क्रीम कलर से बनाएंगे एक फिंदे को हम बैमनी कलर से ये देखें पूरी रो में हमें इसी तरीके से बनाना है तो मैं बना लेती हूँ, एंड तक, फिर मैं आपको दिखाती हूँ, यह देखो, पूरी रो मैंने कम्प्लीट कर लिए, अब इधर से भी आमें, जो जैसा कलल लगाया है, बैसा ही बुनते जाना है, यह देखें, यह देखें, इस तरी के से, पूरी रो इसी तरह से कम्प्लीट करना है, तो मैं कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, यह देखो, मैंने पूरी रो को कम्प्लीट कर लिया है, अब देखें, अब यह दो फिंदे हम इस वाली तलाई पर ले लेंगे, इहां से इस वाली कलर से बुनता है, यह देखो, यहां तक बुन लेना है, दो फिंदे हम नीचे की तरफ छोड़ देंगे, सलाई को यहीं से पलड लेंगे, अब जो बैंगनी तलल लगाया है, वहीं तक आपको बुन लेना है, तो बुन लेती हूं, फिर आपको दिखा देखो, इस तरह से, हमने उपर तक बिल लिया, यह दो फिंदे मेरे छूटे हुए है, अब देखें, एक फिंदे को हम फिर से इस वाली सलाई पर बिगेर बुन ले लेंगे, और इस तरह से आपको बुन लेना है, एक फिंदे को हमने नीचे से छोड़ दिया है, बिगेर बुना हुआ, सलाई को यहीं से पलट लेना है, अब एक एक फिंदे को हमें इसी तरह से, एक हम उपर की साइट छोड़ देंगे, एक नीचे की साइट छोड़ देंगे, इसी तरह से आपको बनाना है, तो बीच में दो फिंदे बचेंगे, ये बनाते बनाते इसी तरह से, तो में दो फिंदे बचते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, बनेगा इसी तरह से, एक फिंदे तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, यह देखो यहां पे दो फिंदे बचे हुए है, दो फिंदे हमने यह बन लेगे, अब इनको नहीं छोड़ना है, बाकी फिंदे हमने देखें, इधर से दो पहले छोड़ेते, एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आ से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, इस तरह से आपको बना लेना है, यह दली बनके तयार हो गई है, इस तरीके से, अब देखें, आगे हम किस तरह से बनाएंगे, गो देखें, अब फिर से देखें, यहां पर इस वाले फिंदे को तारा, अब यहां पर देखें, यहां पर हम इसको बैक साइड से लेंगे, इस तरह से करेंगे, और इसको इस तरह से, यहां भी हमें चोटी वाली डिजाइन बना लेनी है यहां हम 14 फिंदे में बनाएंगी यह डिजाइन को दो फिंदे हमें एस्टरा लेके चलना है तो गिल लेती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांक, छे यह देखे 14 फिंदे आप देखे यह वाले फिंदे अभी नहीं बिनने है अब देखे इस तरह से आपको डिजाइन बना लेनी है जो जैसा कलर का फिंदे को बनाया है उसी तरह से आपको बुन लेना है तो बुन लेती हूँ फिर आपको देखो ये वाली डिजाइन हमने डाल ली है अब देखें आंगे हमें किस तरीके से बनाना है दो देखें इसको तारा दो तीन चार पाँच छह साथ आठ नो गस ग्यारे बारे अब ये दो फिंदे हम इसी तरह से छोड़ देंगे इनको नहीं बुनना है तो बारे फिंदे हमने बुन लिये और बारे फिंदे अब ये मेरे नीचे स्की साइट पे हैं तो पूरे उपर तक इसी तरह से बुन लेती हूं फिर आपको दिखाए अब देखें यहां तक उपर तक बुन लिया अब देखें एक अब यहां से एक फिंदे को बढ़ा लेना है दो, यह देखे तीन, चार, पांच, छे छे फिंदे बिन लिए अब देखें बाकी फिंदे हम यह क्रीन पलव से दिनागे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे एक फिंदे को हम विगार बना हुए छोड़ देंगे उसलाई को यहीं से पलट लिया एक फिंदे को उपर बढ़ाया एक फिंदे को हमने नीचे बिगेर बुना हुआ छोड़ दिया अब जो जैसा कलल लगाया है बैसा ही बुनते जाना ये देखें उपर तक मैंने बुन लिया है अब देखें ये बाला तलर लगा लेगा है अब यहां पर देखें इस तरह से हम फिंदे को बढ़ाएंगे ये देखें एक फिंदे को फिंदे बढ़ा लिया तो दो फिंदे बढ़ जोके हैं बुन्ना हमें 6 फिंदे हैं, ये देखें, 6 बिल लिए बढाते हुए, और इस वाले फिंदे को इस वाले कलर से, और नीचे की साइट पे फिर से हमें एक फिंदे को बिगेर बुना हुआ, छोड़ देना है, ये देखें, वो सलाई को पलटती जा रही है, आप उपर तक जो ज ये देखें, यहां पर हमने 2 डिजैने डाल ली है, एक ब्हेंगनी कलर से, एक ग्रीन कलर से, अब देखो, हमें फिंदे बढाते हुए, इसको थोड़ा सा लूज करना है, अब देखें, थोड़ा सा लूज करेंगे, इस वाले कलर से बना लेना है, एक फिंदे को फिर से हम वहां तक जाना है, जहां तक हमने फिंदे को छोड़ा है, बिगर बना लुए, यह देखें, फिर से हमने छोड़ दिया, सलाई को यह इन से पलप लिया है, अब उपर तक इसी तरह से बुनते जाना है, अब फिर से देखें, यहां पे, इस वाले कलर से आपको बना लेना है इस तरीके से यहां पे एक फिंदे को फिर से बढ़ा लिया तो इसी तरह से हमें छे फिंदे बढ़ाने हैं दो फिंदे और बढ़ा लेने हैं और छे ही फिंदे को हम बुनेंगे डिजाइन में आप देखें दो फिंदे यह ग्रीन वाले हैं तो यहाँ पे इस तरह से हम कर लेंगे और एक फिंदे को हम फिर से नीचे की साइट से छोड़ देंगे और सलाई को पलग लेंगे इसी तरह से दो फिंदे और बढ़ा लेती हूँ फिर मैं आपको आगे की डिजाइन बताती हूँ यहाँ पे देखो मैंने 6 फिंदे बढ़ा लिए हूँ फिंदे नीचे छोड़ दिए 1 2 3 4 5 6 यहां तक छूट चूट चुके हैं और 6 फिंदे मेरे पास अभी यहां तक हैं यह 6 फिंदे मैंने बढ़ा लिए हैं आप बढ़ाना नहीं है फिंदों को अब इतने ही फिंदे रख तो छे फिंदे बिनेंगे यह देखें छे बिना लिए बाकी फिंदे हम क्रीम कलर से बनाएंगे कि नीचे की साइड से अभी इसी तरह से फिंदे छोड़ते जाएंगे इसी तरह से हमें दूसरा कलर बना लेना है और छे फिंदे नहीं बिनेंगे उसकी जगह पे हम पांच फिंदे बिनेंगे तो यह देखें किस तरह से हम पांच फिंदे बिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच के बाद इस तरह से तो पूरी रो में दोनों सा तरफ से कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ अब देखें ये रो कम्प्लीट कर ली है अब देखें इस तरह से सारे फिंदे हमें ये क्रीम कलर से कर लें अब फिर से हमने एक फिंदे को छोड़ दिया और सलाई को यहीं से पलड लिया अब उपर तक बना लेती हूं अब देखें धाप कली यह बनके तयार हो गई है यहां तक मैंने फिंदे छोड़ लिए बाकी फिंदे अब इसी तरह से रहेंगे उपर हमें फिंदे नहीं तो देखें अब हम ग्रीन लगाएंगे इंदों पांच फिंदे विल लेंगे इस आभी हमें फिंदों को कम नहीं करना है अब इदे देखें एक दो, तीन, चार और एक यह बिगर बना हुआ पांच और सलाई को पलग लिया है अब उपर तक जो जैसा है बैसा ही बना लेना है अब फिर से देखें अब हमें छे फिंदे बनाने हैं ध्यान रखिएगा जिस तरह से हमने उधर बनाया है उसी तरीके से आपको बना लेना है छे बना लिए देखें यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे बाकी फिंदे किरीम पलग से हैं अब देखें यहां पर गैपिंग हो रही है तो एक हम फिंदे को इधर से उठाएंगे और एक और उठा लेंगे, दो फिंदे उठाएंगे तीसरे वाले फिंदे के साथ में इस तरह से बन देना है तो यहां पर एक चैंसी बनती जाएगी बहुत सुन्दल लगती है वो बनने पर तो इसी तरह से आपको बनाना है यह देखें जो जैसा है जैसा ही हम बनते जाएंगे अब देखें अब यह वाला कलर लगाएंगे तो फिंदे कम करना है अब हमने इतना हमने यहां से बना तो फिंदे हमने नहीं बढ़ाए हैं यह साधा साधा बनाया है यहां से हमारे फिंदे बड़े हुए थे अब हमें यहीं से कम करना है तो यह देखें किस तरह से करेंगे यहां पर दो का एक कर दिया यह देखें एक फिंदे को मैंने कम कर लिया डिजाइन को जिस तरीके से बना रही हूँ उसी तरीके से बनेगी यह दिजाइन अब यहां पर एक बार फिर से देखें यह देखें एक इसको उठाया एक और उठा लिया और तीसरे वाले फिंदे के साथ में इस तरह से बुन दिया सलाई को यहीं से पलट लेना है अब उपर तक इसी तरह से बुन लेना है यह देखें यह दिजाइन और यह दिजाइन इस तरह से बनेगी अब यह वाली दिजाइन बनेगी तो किस तरह से बनेगी जिस तरह से हमने पहले हम यह क्वाला कलर लगाएंगे ग्रीन कलर और यहा स Nasıl देखेंगे अपर तक जो जैसा है बैसा में या बूनते जाना है अब फिर से देखें, यहां पे हमने दो का एक किया, तो इसी तरह से आपको बना लेना है, तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, यह देखो, मैंने डिजाइन को बना लिया है, इस वाली चलाई में हामें फिंदे कम नहीं करना है, जिस तरीके से मैंने यह नी कम करने हैं जिस तरीके से मैंने बढ़ाना स्टार्ट किया था उसी तरीके से मैंने गट मिए अब देख़ें लाष्ट सलाई है ये design की कि अब इदर से हमने श्लाई पलट लिया है वो पर तक इसी तरह से बना लिए यह देखो सुन्दर besides डिजाइन बनके तयार हो गई यह देखें सुन्दर सी चैन बनके भी तयार हो गई यहां से लेके यहां तक और यह डिजाइन इस तरह से बनेगी तो यह डिजाइन कंप्लीट हो चुकी है अब देखें दुबारा से किस तरह से हम डिजाइन को आगे बढ़ाएंगे तो यह द तो दhगे हैं, ऊपर की साइट कर देगी है, अब शारे ठिंदे हम इसी तरह से बुन लेंगे, यह देखें, और यहां से देखें, इस तरीके से, इसको इस तरीके से, आब यहां पे देखें, यह देखें, इस तरीके से हम खिननों को ठाएंगे, और इस वाले फिंदों के साथ में बुन नहीं तो आपकी डिजाइन है जो चोटी वाली बहुत सुन्दल लगी है तो पूरी रो इसी तरह से बना लेती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ यह देखो मैंने बना लिया है अब यह वाली जो डिजाइन थी यह देखें पत्ती पत्ती वाली डिजाइन डालनी है फिर एक एक फिंदा करते हूँ यह वाली हमें पत्ती बनानी है फिर यह वाली इसी तरह से हम बनाते जाएंगे इसी को हमें रिपीट करना है तो आपका यह सरकल में तयार हो जाएगा तो मैं कर लेती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ यह यहां से आपको यहां से लेके यहां तक इसको खीचते हुए थोड़ा से सिल्ला है जिस तरह हमने यह चोटी वाली डिजाइन डाली है तो इसको खीचते हुए इस तरह से सिल्ला है यह देखें जिजार कई यह थो जायी इनृगनुगे रखिए ठीच से वालना वालएयो zo इसी तरेके से सिल्ला है तो मैं सिल लेती हूं फिर आपको मैंने सिल लिया है इसमें बीच बीच में मैंने पॉम पॉम भी लगा दिये हैं यह देखें साइड से यहां पे तो यह सुन्दर से लगने लगा है यह देखें